Good morning everyone, welcome to my channel. ये हमारा Day 3 trip है lehladakh के लिए और हम बहुत अच्छी नींद ली। हीटर था बेड पे, तो जिसकी वजह से हम जल्दी उठ के पूरा camp हमने विज़िट किया, घूमे, पूरा टेंट्स देखे, पूरा एरिया चेकआउट किया। और ये ब्यूटीफुल नज़ारा आपके सामने दिख रहा है जो टेंट के कैंप के आजू बाजू है। और एक कैंप के टेरेस पे से हमने पूरा व्यू लिया, 360 व्यू, और बहुत ही अच्छी जगह थी रहने के लिए। बाइकर्स के लिए बहुत अच्छा है। बाइकर्स का जो ओनर है वो भी खुद बाइकर्स था और हमको बहुत सपोर्ट किया उसने, बहुत अच्छे अच्छे गाइडेंस दी घूमने के लिए। टोटल 12 टेंट्स है यहाँ जो आप देख सकते हो। और ये camp एरिया है फायर और म्यूज़िक के लिए। हम तैयार होके जल्दी breakfast के लिए breakfast कर लिया और हम गाड़ी रेडी करके Turtuk की तरफ निकल गए। Turtuk is actually the last village, north most village, और हम वहाँ यहाँ से अप्रॉक्सीमेटली 60 to 70 kilometres है। सो आना जाना आपका 150-160 किलोमीटर हो जाता है। और हम अराउंड 9 AM के आसपास हम निकल चुके और ऑन the way बहुत ही बढ़िया सीनरी मिली हमको और बहुत बढ़िया रोड था। बीच में एक जगह हमको काम के हिसाब से रुकना पड़ा, 1 घंटे का वेट करना पड़ा। That's okay, चलता है, होता है। और रास्ते में हमने बहुत सारे स्टॉप्स लिए, अच्छे अच्छे व्यूज़ आते वैसे ही स्टॉप्स लेते गए और बहुत ही अच्छा लगा राइड के लिए। और आराम से, हमको कोई जल्दी नहीं थी, हम आराम से गए। और रास्ते में बहुत सारे बाइकर्स मिले, बहुत सारे टूरिस्ट व्हीकल्स मिले। और ये साथ में सियोक रिवर भी हमारे साथ ही रोड के बाद बगल में चलती रहती है। और ऐसे मेटल ब्रिज इतने सारे आते हैं और बहुत ही अच्छा लगता है, यूनिक लगता है। और इस समय एक ये वही ब्रिज पे एक समय पे एक ही गाड़ी अलाउड है, क्योंकि ये वीक ब्रिज है। सो एक समय पे एक ही गाड़ी अलाउड है, बाइक तो साथ में चल सकती है। ये रही सियोक रिवर, जो बहुत ही अच्छा फ्लो है इस समय मई में।
JCB सब रखे होते हैं, कभी कुछ लैंडस्लाइड हो गया उसको क्लियर करने के लिए। बहुत ही बढ़िया ब्रिज था। और रोड्स तो वैसे वन सिंगल रोड है, लेकिन बहुत ही अच्छे मेंटेन किए हैं BRO ने। और जगह भी बहुत ही क्लीन है, कोई वेस्टेज नहीं है, कोई भी प्लास्टिक के रैपर्स और होप आप कोई डाले नहीं वहाँ, और जो भी दिखे एटलीस्ट उठा ले अपने साथ और अच्छी जगह डिपॉजिट कर ले। देखिए बहुत ही बढ़िया व्यू है यहाँ, और आपको मतलब ऐसा लग रहा है कि आप कहीं अलग ही दुनिया में आ गए हो। बहुत ही अच्छे अच्छे व्यूज़ मिल रहे हैं। यहाँ एक जगह कंस्ट्रक्शन चल रहा था जिसकी वजह से हमको 1 घंटा का होल्ड करना पड़ा। और रिसेंटली जो 26 जो आर्मी व्हीकल पलट गई वो इसी जगह पे पलट गई थी, और अराउंड 7 सोल्जर्स अपने किल हो चुके हैं, तो वो बहुत ही डिसअपॉइंटेड है। लेकिन रोड भी बहुत ख़राब है तो संभालना बहुत ही पड़ता है। तो फिर से ये क्या व्यू है और जो ब्रिज का लोकेशन है बहुत ही बढ़िया है। ये जो सामने का पहाड़ देख रहे हो, वहाँ पूरा रोड कटिंग किया हुआ था और ऐसा व्यू लग रहा था जैसे पहाड़ अपने ऊपर गिर जाने वाला हो। देखिए पूरा वैली है, इसकी वजह से ग्रीनरी सब नीचे ही होती है, पहाड़ पे कोई ग्रीनरी नहीं है। स्नो टॉप्स होते हैं, गर्मी में पिघलते हैं और पूरा पानी नीचे लेके आता है, जिसकी वजह से यहाँ का पूरा एरिया ग्रीनरी ग्रीनरी रहता है। लेकिन पहाड़ सब सूखे हैं, कुछ भी नहीं है उस पर, एक पेड़ भी नहीं है, एक घास भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। ये हम पहुँच गए Thang village, जो लास्ट विलेज है, नॉर्दर्न मोस्ट लास्ट विलेज है। और आफ्टर सिक्योरिटी चेकअप हमको यहाँ जाने का अलाउड किया है। और ये जो पहाड़ है आप राइट साइड में देख रहे हो, ये पाकिस्तान का है और लेफ़्ट साइड का जो पहाड़ है वो india का है। और ये बॉर्डर व्यू पॉइंट है। एक्चुअली थोड़े दिन पहले हमको लास्ट बॉर्डर तक जाने देते थे, लेकिन because of some tourist drone उड़ा लिए, जिसकी वजह से हमको आगे नहीं जाने दिया। और वहाँ से हम रिटर्न होके फिर से हंडर की तरफ मुड़ जाते हुए जा रहे थे। बीच में बहुत अच्छे व्यूज़ फिर भी आ रहे थे। हर एक एंगल पे अलग अलग व्यूज़ हो जाती है। हमने Siachen army cafe करके था जो हम वहाँ रुके फॉर लंच, और क्या व्यू है यहाँ से, बढ़िया व्यू था, बहुत ही बढ़िया व्यू था। जाते समय हमने देखा था लेकिन हम रुके नहीं, लेकिन अच्छा हुआ हमने रिटर्न में यहाँ स्टॉप लिया। बहुत ही बढ़िया लोकेशन है और मतलब बनता ही है यहाँ रुकने के लिए। तो हमने मैगी खाई, one of the best Maggi I have ever had, मतलब बहुत ही अच्छी बनाई थी आर्मी वालों ने, वेजिटेबल्स डाल के, और ये पकौड़े ओके थे, अच्छे थे। और यहाँ के फ़ोटोज़ खींचे हमने और व्यूज़ सब देखा, आजू बाजू 360 वीडियोज़ लिए, बहुत ही अच्छा लगा यहाँ का एरिया। हमने अप्रॉक्सीमेटली आधा या पौना घंटा के ऊपर ही हमने बिताया यहाँ और अच्छा लगा, बहुत ही अच्छा था। और वहाँ इलेक्ट्रिक साइकिल्स भी है जो आप 50 रुपीज़ में रेंट करके चला सकते हो। ऊपर एक मॉन्यूमेंट है उसको देखने के लिए। ये रिटर्न में हमको फिर से वही जगह पे हमको थोड़ा 15 मिनट्स का होल्ड करना पड़ा और यही जगह पे अभी एक्सीडेंट हो चुका है आर्मी व्हीकल का। जो लोग बहुत ही रिस्की है, संभाल के चलाइए आप, कोई जल्दी नहीं है, आराम से जाना है और संभाल के जाना है। फिलहाल तो मेरी वाइफ मेरे रिकॉर्डिंग कर रही थी पीछे। और ये देखिए पूरा मेटल का ब्रिज है जो अभी बीच में प्रोटेक्शन वॉल बन रही है। होप ये जल्दी बन जाती, अपने आर्मी के इंसिडेंट नहीं होता। ठीक है, अभी ये थोड़ा रोड ख़राब है तो आप इंक्लाइन करते हो तो थोड़ा संभाल के, थोड़ा पावर दे के रखना पड़ता है बाइक को चढ़ाने के लिए। और ऐसे बहुत ही यूनिक टाइप के स्ट्रक्चर्स, पत्थर और सब देखने मिलता है जो आपको कहीं नहीं देखने मिलेगा। यहाँ से हम पहुँच गए अपने वही होटल पे और हम बीच में कंफ्यूज थे क्या करें क्या करें, यहाँ से पैंगोंग की तरफ निकल जाए या ना निकले। लेकिन फिर हमने सोचा कि it's better to stay the same place because dinner अच्छा था, breakfast अच्छा था और पैंगोंग में हवा भी बहुत पतली है तो हमको थोड़ा दिक्कत हो सकता था, लेकिन कभी हुआ नहीं। लेकिन so we plan to stay here and then हम एक आध घंटा रेस्ट किया और फिर निकल पड़े हम हंडर सैंड ड्यून्स के लिए। और जैसे ही हम सैंड ड्यून्स पे पहुँचे, टूरिस्ट तो बहुत ही थे, लेकिन क्या व्यूज़ थे, व्यूज़ देख के हमको क्या वो मज़ा आए, बहुत ही बढ़िया है। देखिए पूरा 360 व्यू लिया है मैंने, बहुत ही बढ़िया व्यू है। सनसेट अभी भी नहीं हुआ था, बहुत ही ऊपर सन था, लेकिन बढ़िया व्यू था वहाँ। एक पहाड़ों पे जो कलर्स थे, बादल के जो शेडोज़ थे, क्या व्यू है, बहुत ही बढ़िया व्यू था।
ये रेन शेडो एरिया होने की वजह से यहाँ बारिश ना के बराबर होती है और इसकी वजह से सैंड ड्यून्स क्रिएट होते हैं और ये सिर्फ रेत के पहाड़ जैसे राजस्थान में होते हैं। लेकिन आप सोचिए कि ठंडी में पूरा ठंड है, बहुत ही ठंड है। अप्रोक्सीमेटली 8 से 9 डिग्री तक था, जो अच्छा था, बहुत ही अच्छा एटमॉस्फेयर था शाम के टाइम। और रात को वो अराउंड 2 डिग्री 3 डिग्री के आसपास हो जाता है। नुब्रा में आपको मोस्टली ऑक्सीजन की प्रॉब्लम नहीं होती क्योंकि this is the lowest part of the Leh region, मतलब ये सबसे नीचे पार्ट है। फिर हमने थोड़ा बहुत एंजॉय किया सैंड ड्यून्स का, व्यूज़ लिए, फ़ोटोज़ खींचे और बहुत ही अच्छा लगा। यहाँ से ये सैंड ड्यून्स जैसे ही सनसेट होने वाला था, सब कलर्स चेंज होते जाते हैं पहाड़ के और ये सब, और यूनिक व्यू है। और यहाँ डबल हम्प कैमल्स के राइड भी है, हमने नहीं की थी लेकिन बहुत ही भीड़ थी, लेकिन डबल हम्प कैमल्स का राइड भी बहुत ही बनता है, पूरे india में एक ही जगह पे है ये। और फिर हम यहाँ से नेक्स्ट डे के बारे में बात कर रहे थे कि नेक्स्ट डे अराउंड 320 किलोमीटर्स है पैंगोंग के लिए और बहुत सुबह जल्दी उठना था, तो हम थोड़ा जल्दी रूम पे चले गए, वहाँ से डिनर किया और उसके बाद हमने जल्दी सो लिया, जिसकी वजह से हम जल्दी उठ के नेक्स्ट डे का हमारा दिन जल्दी स्टार्ट कर पाए। कि अराउंड 320 किलोमीटर पहाड़ पे जाना बहुत ही टफ है और एक्साइटेड थे हम दूसरे दिन के लिए भी, सो हम रेस्ट करना चाहते थे। शाम के व्यू पे भी ये बहुत ही अच्छा लग रहा था। ये कैफ़े है यहाँ, ये नदी जा रही है शॉर्ट रिवर। और फिर हम चले गए अपने camp पे। हमारा टेंट था दूसरे दिन का, थोड़ा बड़ा टेंट लिया हमने और बहुत ही अच्छी लोकेशन थी, बहुत ही काम और बहुत ही अच्छा फूड। ये टेंट थोड़ा बड़ा था, वेल इक्विप्ड था, हीटर है, बेड हीटर है, बाथरूम भी पूरा मतलब प्रॉपर बाथरूम है, टॉयलेटरीज दी गई थी, टॉवल्स दी गए थे, एवरीथिंग। बहुत ही अच्छा रूम था, बड़ा था, इसलिए thank you. Will see you on the next day for Pangong.